हेलो फ्रेंड्स, तो आइए शुरू करते हैं 28 मई के Daily Current Affair. पहला क्वेश्चन है, आपातकालीन चिकित्सा दिवस कब मनाया गया? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा 27 मई को। तो प्रतिवर्ष 27 मई को आपातकालीन चिकित्सा दिवस के रूप में मनाया जाता है। जैसा कि फ्रेंड्स आप सभी लोग जानते हैं कि अभी हाल ही में 21 मई को दो महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए थे, आतंकवाद विरोधी दिवस और आतंक अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस। इसके अलावा 21 मई को एक दिवस और मनाया गया था, संवाद और विकास के लिए सांस्कृतिक विविधता का विश्व दिवस। 22 मई को क्या मनाया गया था? अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस। 24 मई को मनाया गया था इंटरनेशनल मरखोर दिवस। मरखोर एक बकरी की प्रजाति होती है जो कि पाकिस्तान की आ, कह सकते हैं कि नेशन एनिमल है, राष्ट्र पशु। और जो 25 मई था उस दिन मनाए थे विश्व थायराइड दिवस और विश्व फुटबॉल दिवस। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में गितानस नौसेदा को किस देश का फिर से राष्ट्रपति चुना गया है? गितानस नौसेदा ये किस देश के फिर से राष्ट्रपति चुने गए फ्रेंड्स? तो इसका आंसर हो जाएगा लिथुआनिया, यानी कि विकल्प सी आपका बिल्कुल करेक्ट है। देखो फ्रेंड्स, अभी हाल ही में टो लैम को वियतनाम का राष्ट्रपति चुना गया है। किसको? टो लैम को। जॉन स्वीनी को स्कॉटलैंड का प्रथम मंत्री चुना गया है। देखो जैसे कि हमारे यहाँ पीएम होते हैं ना, वैसे ही स्कॉटलैंड में जो पीएम होते हैं उनको प्रथम मंत्री, फर्स्ट मिनिस्टर के नाम से जाना जाता है। जोस राउलो मोलिनो को पनामा का राष्ट्रपति चुना गया है। तो ये तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट नियुक्तियां हैं, इनको आप लोग बिल्कुल याद रखिए। इसके अलावा फ्रेंड्स याद रखिएगा, आंद्रेज प्लेंकोविक को क्रोएशिया का फिर से प्रधानमंत्री चुन लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के माउंट एबू ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है? तो फ्रेंड्स ये जो माउंट एबू ज्वालामुखी है ये पाया जाएगा इंडोनेशिया में। विकल्प ए आपका बिल्कुल करेक्ट है। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता है, पीएम जोको विडोडो हैं और प्रेसिडेंट कौन है? प्रोबोवो सुबियांतो। हाल ही में किस राज्य में सबसे अधिक जंगल में आग की घटनाएं दर्ज हुई हैं? जैसा कि फ्रेंड्स आप सभी लोग जानते हैं कि हाल ही में उत्तराखंड में जंगल में जो आग लग रही है तो उसको रोकने के लिए चीड़ की सूखी पत्तियों को एकत्र करने के लिए वहाँ पर एक अभियान चलाया गया था, जिसमें सूखी पत्तियों को लाने पर पैसे दिए जा रहे हैं। लेकिन अगर प्रश्न ये उठे कि किस राज्य में सबसे अधिक जंगल में आग की घटनाएं हो रही हैं, तो ये बन जाएगा आपका हिमाचल प्रदेश, यानी कि ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है। और देखो, बारहवें वार्षिक ट्रेवल रिव्यू अवार्ड्स 2024 में हिमाचल प्रदेश टॉप पर रहा। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने सरकार गांव के द्वार पहल को स्टार्ट किया है और हिमाचल प्रदेश की हट्टी समुदाय को अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया गया है।
भारतीय जिम्नास्ट दीपा कर्माकर ने एशियन चैंपियनशिप में कौन सा मेडल जीता है? तो देखो फ्रेंड्स, जो भारतीय जिम्नास्ट दीपा कर्माकर हैं, इन्होंने हाल ही में एशियन चैंपियनशिप में जीत लिया है गोल्ड मेडल और ये कारनामा करने वाली वो पहली भारतीय बन चुकी हैं। ये जो अभी हाल ही में एशियन चैंपियनशिप का आयोजन हुआ था, कहाँ पर हुआ था? तो इसका आयोजन उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद में किया गया। दीपा कर्माकर एशियन चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय बनी है। दीपा ने इसके पहले 2015 के एशियन चैंपियनशिप हिरोशिमा में ब्रॉन्ज मेडल जीता था। मलेशिया मास्टर्स 2024 में भारतीय शटलर पीवी सिंधु किस स्थान पर रही? तो फ्रेंड्स, ये बनी है रनर अप, यानी कि दूसरे स्थान पर रही हैं। वुमेन सिंगल्स का खिताब ये हार गई और दूसरे स्थान पर आई हैं। तो मलेशिया मास्टर्स 2024 में भारतीय शटलर पीवी सिंधु ये दूसरे स्थान पर हैं। तो जीता किसने है? देखो friends, PV Sindhu BWF Malaysia Masters, जिसका आयोजन कुआलालंपुर में किया गया था, जो कि मलेशिया की राजधानी है, उसमें ये चीन की वांग जी ई से हार गई हैं, यानी कि विजेता बनी है चीन की वांग जी ई। और ये भी याद रखिएगा कि मलेशिया मास्टर्स 2024 एकल पुरुष विजेता बने हैं विक्टर एक्सेल्सन, ये डेनमार्क निवासी हैं। एग्जाम में अक्सर ये भी पूछा जाता है कि अमुक खिलाड़ी किस देश का है। अगला क्वेश्चन है, आर्मी चीफ मनोज पांडे का कार्यकाल कितने समय के लिए बढ़ाया गया? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा आपका एक माह के लिए, यानी कि विकल्प आपका सही है ऑप्शन डी। ठीक है, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स कि हाल ही में वे 31 मई को रिटायर होने वाले थे, लेकिन अब उनका जो कार्यकाल है वो बढ़ा दिया गया है एक महीने तक। भारत की चौथी सबसे बड़ी निर्यात वस्तु कौन सी है? यानी कि भारत सबसे ज़्यादा जो निर्यात करता है वस्तुएं, उसमें चौथे स्थान पर क्या है? तो फ्रेंड्स, ये है स्मार्टफोन, यानी कि विकल्प बी करेक्ट है। तो भारत स्मार्टफोन निर्यात में बयालीस प्रतिशत की वृद्धि दर्ज किया है। कितना? 42%। तो ये जो स्मार्टफोन है वो कहाँ कहाँ पर भारत निर्यात करता है? यूएस, यूएई, नीदरलैंड, यूके, इटली आदि। और भारत सबसे ज़्यादा निर्यात करता है ऑटोमोटिव डीजल का, दूसरे स्थान पर पॉलिश्ड हीरे होते हैं, तीसरे स्थान पर एविएशन टरबाइन फ्यूल, चौथे स्थान पर स्मार्टफोन, पांचवें स्थान पर है मोटर गैसोलाइन। आगे बढ़ते हैं, किस देश की सरकार इरावदी नदी पर चीन समर्थित बांध परियोजना को फिर से स्टार्ट कर रही है? तो फ्रेंड्स, ये जो इरावदी नदी है यह म्यांमार की सबसे बड़ी नदी है। तो इस पर जो बांध बनाने का का, का कार्यक्रम था इसको 2011 में पहले शुरू किया गया था, लेकिन जन विरोध के चलते इसे रोक दिया गया और अब 2024 में इसे पुनः स्टार्ट किया जा रहा है। तो इरावदी नदी पर जो बांध बनेगा, तो इरावदी नदी कहाँ पर स्थित है? ये म्यांमार में स्थित है।
चीन की मदद से म्यांमार तीन दशमलव छः बिलियन डॉलर की लागत से माइथसोन बांध परियोजना फिर से स्टार्ट कर रहा है। इस बांध को नाम दिया गया है माइथसोन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, लघुद्वीप विकासशील राज्यों पर चौथा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? लघुद्वीप विकासशील राज्यों पर चौथा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन, देखो फ्रेंड्स ये किया जा रहा है एंटीगुआ और बारबुडा में। एंटीगुआ और बारबुडा एक ही देश का नाम है। तो इसका आयोजन 27 से 30 मई तक होगा। यह आयोजन कैरेबियाई, प्रशांत और अटलांटिक, हिंद महासागर, दक्षिणी चीन सागर के उनतालीस द्वीपीय देश और संयुक्त राष्ट्र क्षेत्रीय आयोगों के 18 सहयोगी सदस्यों का सम्मेलन है। तो फ्रेंड्स ये आज के 10 प्रश्न हैं। देखो फ्रेंड्स हमारा उद्देश्य ये है कि प्रतिदिन 10 प्रश्न आपको दिए जाएं और इस प्रकार से कुल मिला के जब 30 दिन आपके हो जाएंगे तो 300 प्रश्न आपके तैयार हो जाएंगे। यानी कि कुल मिला के अगर देखा जाए तो हमारा टारगेट है कि पूरी वार्षिकी का लगभग 3600 प्रश्न आपका तैयार करवा दिया जाए। तो मात्र 5 से 7 मिनट में ये वीडियो कंप्लीट हो जाता है। तो प्रतिदिन आप लोग इस वीडियो को जरूर देखा करें। पूरी मासिक पीडीएफ की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। क्विज लगाना चाहते हैं तो आइए हमारे टेलीग्राम चैनल पर या फिर वेबसाइट studywithgyanprakash dot com पर। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।